हेलो फ्रेंड्स, आज यहाँ पर बनाएंगे हम बहुत ही आसान और सिंपल सा मिर्च का अचार जो इंस्टेंट बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी रेसिपी। यहाँ पर ली है मैंने हरी मिर्च लगभग 500 ग्राम। सबसे पहले इनको धोकर सुखा लेंगे। उसके बाद जब ये सूख जाएगी तो इसके ऊपर का डंठल हटा के और इसके हम पीसेस कर लेंगे। तो यहाँ मैंने आधा करके और उसमें चार पीसेस कर लिए हैं। और उसके बाद अगर अंदर भी हल्का सा पानी आपको लगता है तो थोड़ी देर के लिए आप धूप में या अंदर भी ऐसे ही सुखा सकते हैं, जिससे कि इसका पानी ना रहे अंदर और ये अचार लंबे समय तक चल सके। तो अब इस तरीके से हम एक एक करके सारी मिर्च काट लेंगे। आप पीसेस अपने हिसाब से भी कर सकते हैं, छोटा या बड़ा। यहाँ मैंने केवल एक मिर्च के चार टुकड़े किए हैं। तो यहाँ पर इसी तरीके से हम सारी मिर्च को काट कर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ मेरी मिर्च तैयार है कट कर। अब हम लेंगे यहाँ पर एक बड़ा सा बर्तन जिसमें हम सारी मिर्च डालकर उसमें सब मिक्स कर सकें। तो यहाँ मैंने एक बड़ा सा मिक्सिंग बोल लिया है। अब इसमें सारी मिर्च डाल देंगे और डालने के बाद अब सबसे पहले यहाँ पर मैं डालूँगी पिसी हुई सौंफ। तो सौंफ को आप सुखाकर पीस लें, दरदरा पीसना है इसको, एकदम बारीक या मोटा नहीं रखना है। फिर हम डालेंगे यहाँ पर सरसों पिसी हुई, तो इसको भी आप मिक्सी में पीस सकते हैं, थोड़ा सा मोटी रखना है यानी कि दरदरा। फिर हमने डाला haldi powder और नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं, लेकिन अचार में हल्का सा तेज़ नमक ही ठीक लगता है। अब हम डालेंगे यहाँ पर mustard oil. तो यहाँ मैंने सरसों का तेल डाल लिया है और अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे कि सारा मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए मिर्च में। तो इस तरीके से हमें अच्छे से मिलाना है इसको। और अब हम डालेंगे यहाँ पर Vinegar यानी कि सिरका। इससे अचार में थोड़ा सा खट्टापन आ जाता है। और अब इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये अचार बहुत ही टेस्टी लगता है और ये बनकर एकदम तैयार हो जाता है। आप चाहें तो अगले दिन भी खा सकते हैं, इसको धूप में रख दें या आप ऐसे ही शुरू कर सकते हैं। पाँच से छः महीने के लिए इसे स्टोर भी कर सकते हैं। अगर आप हरी मिर्च के अचार के शौकीन हैं तो अब आप घर पर लाकर जल्दी से अचार बना सकते हैं। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।